उस जगह से सब डरते थे फिर एक आदमी आया जो डर से अंजान था झाल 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 फैमिली के साथ बैट कर बल को धिना देखे टेलेगो फिल्म या या खीनी होट्सरार के OTT प्लाट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनाश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है ये सूपरनाश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवर्ट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांड कर डाले हैं इ इस मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठड़की फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बिल्कुल भी ना देखे ये शो फैमिल से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब यक्षनी को वो आकरी लगा कौन मिलता है कौन है जो यक्षनी को मार कर कुवेर के सामरा जो को हरकना चाहता है ये स को सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की वेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है अनॉंसेस टाइब की चीज़े दिखाई जाती है VFX CGI बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बजट बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदन से डारेक्टर साफ ने दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुती कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फोन को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यशकीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर Most Awaited सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है इस देखने के लिए बच्चे से लिए करवरे सभी लंबे समझ सबने नसरे गराए बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाशा में डिस्नी प्लस और स्टार पर हो गई है यक्षिनी करनर देश अंते जमाने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आये है जैसे नागिन पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कॉन से प्लेकर आये है जिसरे एकने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्लेकर असमान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पुरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फायदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद यक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरश मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके पुलागाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदा निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दर्डी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि ये एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब सूरत होती है कि कोई भी पुरुशन के प्यार में पर जाएगा, ये एक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में क्या गया है फैमिली के साथ बैट कर, बल को घिना देखे टेलेगो फिल्म या या खीनी, होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं, इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है, इस सीरिस के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सिर्फ सीरिस के 6 एपिसोड्स देखने हैं, उन 6 एपिसोड्स के अगर लिंद के बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना दे है, तब कुवेर से इस यक्षिणी को सजा मिलती है कि तुमारे 100 लोगों से प्यार करना होगा, और उनको मारना होगा और जो आकरी इंसान होगा वो वर जिन होना चाहिए, अब यक्षिणी को आकरी लगा कौन मिलता है, ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी हो अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीस बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीस की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीस की वेज़ भी सर्फ पर सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक्ट सीजी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है इसका दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओडिटी पर देखे प्यार औरडर का खौफनाक मंजर ओडिटी पर मोस्ट अवेटिट सूपरनाश्रल शोर रिलीज हो गई है जिस देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी का निरदेश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सूपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आई ये जानते है कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरुष से प्यार कर बैठती है जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिनी अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुष मिलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उस के प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजय कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज स्रीनिवाश तेज का कुमन दैनान दर्यडी तेनेली शकुंतला और ललीता सवाल उटने वाला है कि आकी रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि एक देब दूथ है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा ये अक्षिनी का जिक् आपको लगेगा कि विक्रमवर्ट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांट कर डाले है इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है सर्फ सीरीज के 6 एपि सूट्स के अगर लिंद के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठड़की फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ क अगर बलकल भी ना देखे ये शो फैमिली कॉंटेंट नहीं है फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है जो इंसान उसे एक्सेप्ट नहीं करता है तब कुवेर से इस यक अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीज की वेस्पी सर्फ पर सर्फ इस फिल्म की बात की जाए तो उसमें बिल्कुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक्ट सीजी आई बिल्कुल भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बज बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदंक से डारेक्टर साहब में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुती कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल् देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समय यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी फिला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करने देशन तेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे न एक सामने पुरिष से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुषों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिने अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुष मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उस के प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिने अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को फटापट डिसने प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षिनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज स्रीनिवाश तेज का कुमान दैनान दर्यडी तेनेली शकुंतला और ललीता त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई, किरन जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब बैट कर्बल को घिना देखे टेलेगो फिल्म या यक्षिनी होट सार के OTT प्लैट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेफ सीरीज रिलीज की गई है ये सूपरनेश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म के आस-पास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना देखे ये शो फैमिली कॉंटिन नही ही तो फिल्म की गहानी की बात की जाये तो वेड के इसामराज्य की ये क्षु की सब्राइब कर ये जो कि धारती पढ़ा कर एक इंसान से ऊप्रोण होब करता है तब कूबेर से इसी ले बनागा चाहिए क्षु को मार कर का पूलता है कॉन है जो अक्षिनी को मार कर खुवेर के सामरे जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटे नॉंसेस टाइब की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़िट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बज़िट बहुत ही कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे से डारेक्टर साफ में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बज़िट बहुत ही कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ हो गई है जिस देखने के लिए बच्चे से लिए करवरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गराये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाथी भाशा में डिस्नी फिला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो दर्शको की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक तिलेगो वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद यक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पूरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल प्रशना का वेटिका माया यानि एक्षिनी का करदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमन, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला, और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन, जैसे कई एक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरु और महवारत जैसे वोरानी कथाव में किया गया है, फैमली के साथ बैट करबल को घिना देखे टेलेगो फिल्म या यक्षिनी, होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरीज रिलेस की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लग देखने हैं, उन 6 एपिसोड के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आस पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गया है, इस शो को आप अपन प्रती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एक्सेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे 100 लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा वो वर्जिन होना चाहिए, अब इस फिल्म को कोई अच्छा डाइरेक्टर बना था तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी, क्यूंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है, पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है, इस सीडीज की वेस भी सर्फ पर सर्फ इस फिल्म क की बात की जाए तो उसमें बिल्कुल वेदम नहीं है, फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है, नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है, वी एफेक्ट सीडीज बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का ब बजट बहुती कम है, फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदन से डारेक्टर साथ में दिखा नहीं सके, कई बार ऐसा, इसलिए भी होता है, क्योंकि फिल्म का बजट बहुती कम होता है, इसीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा, अगर आपके पा जिसे देखने के लिए बच्चे से लेकरवरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गड़ा आये बैठे है, इस शो का नाम यक्षिनी है, यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामिल मली आलम कर्नर हिंदी, बंगला और मनाथी भाशा में डिजनी फिला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो ग देखने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यासमान पर है, ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है, यक्षिनी एक तिलेगो वेब सीरीज है, जिसमें यक्षिनी एक सामन्य पुरिश से प्यार कर बैठती है, जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमो का उलंगण होता है और फिर उसे श्राब मलता है, कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है, तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सो ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा, जिसे अपनी जान की बिलकुल भी परवाना हो, जिसके बाद ये एक्षिनी अपन कुल दिल्चस रहेगा कि ये अपनी मिशन में सक्सेस्फूल हो पाती है, और अलका पूरी वापस लोटती है, यार नहीं, सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ा पड़ डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा, ये अक्षिनी में लक्षमी मंचू, जौला मु कुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक सवाल उटने वाला है कि आकि रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि ये एक देब दूत है, जो मंदिर की प्रणी के साथ बैट करबल को घिना देखे तेलेगो फिल्म या या खीनी, होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सुपरनेश्रल वेब सीरीज रिलीस की गई है, ये सुपरनेश्रल तुम है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, पर न इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है, इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत ज्यादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सिर्फ सीरीज के 6 एपिसोर्स देखने हैं, उन 6 एपिसोर्स के अगर लेंट की बाद क कर बिल्कुल भी ना देखे यह शो फैमिली नहीं है तो कुवेर के सामराज्य की यक्षणी है जो की धारती पढाकर एक इनसान से प्यार कर बैठती है जो इनसान उसे accept नहीं करता है तब कुवेर से इस यक्षिनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब ये अक्षिनी को वो आफ़ी लगा कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेट के सामरे जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरिस का बजट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरिस का बजट बहुत ही कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदंक से डारेक्टर साहब ने दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुत ही कम होता है सीरिस का दूसरा सीजन में आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के नहीं है तो आप इस फोन को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सवावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शो डिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए ब इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शो जाए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्श्रस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेखने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षन एक सावने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होग लेकिन जब उसके मुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बिलकुल दिल्चस रहेगा कि या एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फूल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लि जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमन, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन जैसे कई आक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक सवाल उठने वाला है कि आके रियक्षिनी है तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूथ है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, येक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरान के कथाव में क्या गया है? शे एपिसोड के अगर लिंद के बात की जाए तो 30 मिनिट के आस-पास की है देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गया है, इस शो को आप अपनी फैमली के साथ बैठ कर बलकल भी ना देखे, ये शो फैमली कॉंटेंट नहीं है, फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए, अब यक्षनी को वो आखरी लगा कौन मिलता है, कौन है जो यक्षनी को मार कर खुवेर के सामराज्य को हरकना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की वेस भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरिस का बजट का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरिस का बजट बहुती कम है फ के पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सहावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओडिटी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडिटी पर मुस्ट अवेटिट सूपर नैश करनर हिंदी, बंगला और मनाथी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षनी करने देश अंतेज अमाने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस ल अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद यक्षरी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पूरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके प्यार में पर जाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा कि किया यक्षरी अपने मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिस्नी प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षरी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल क्रिशना का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमन, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन, जैसे कई एक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक सवाल उटने वाला है कि आकि रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरु और महवारत जैसे वोरानी कथाव में किया गया है। देखने हैं। उन छे एपिसोर्स के अगर लेंड की बात की जाए तो तीस मिनिट के आसपास की है, देखने को मिलती है। उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए। अब यक्षनी को वो आकरी लगा कौन मिलता है, कौन है जो यक्षनी को मार कर कुवेर के सामरे जो को हरपना चाहता है, ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी। अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी, क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है, पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है, इस सीरीज की वेश भी सर्फ पर सर्फ इस फिल्म बोहती कम ख्याल रखा गया है, और सीरीज का बज़िट बहुती कम है, पर उसे सीदंग से डारेक्टर साहब ने दिखा नहीं सके, कई बार ऐसा, इसलिए भी होता है, क्यूंकि फिल्म का बज़िट बहुती कम होता है, सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है, तो आप इस फिल्म को एक बट देख सकते हैं बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है, यक्षनी का निरदेश अंतेजा माने ने किया है, हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए हैं, जैसे नागिन, पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इ अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है, कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है, तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा, जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो, जिसके ब और आनुसे एक ऐसा पुरुश मलता है, जो शादी से बहुती दूर भागता है, लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षनी से होती है, तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है, वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा, कि या एक्षनी अपनी मिशन में और अलकापुरी वापस लोटती है, यार नहीं, सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिस्नी प्लस और स्टार पर जाना होगा, ये अक्षनी में लक्षमी मंचू, जो आला मुखी का, राहुल विजे कृषना का, वेटी का माया यानि अक्षनी का किरद हनुवीर सही किडन जैसे कई अक्षनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि ये अक्षनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इ या या खीनी, होट सार के OTT प्लाट्राम पर एक साथ इंडिया सुपरनैश्रल वेब सीरीज रिलीज की गई है, ये सुपरनैश्रल तुम है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं, इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े का कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सिर्फ सीरीज के 6 एपिसोर्स देखने हैं, उन 6 एपिसोर्स के अगर लेंट की बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फि सामराजय की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है, कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा, और उनको मारना होगा, और जो आकरी इंसान हो अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीस बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीस की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीस की वेज़ पी सर्फ पर सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक्ट सीजी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है इसका दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओडिटी पर देखे प्यार औरडर का खौफनाक मंजर ओडिटी पर मोस्ट अवेटिट सूपरनाशनल शो डिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर बंगला और मनाथी भाज़ा में डिजनी विला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी का निरदेश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सूपरनाशनल शो आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेक अलगा सपर्वर हैं ऐसे बहना है जिसे यह जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यह खिनी एक तेलेगु वेप सीडिय से जिसमें यह एक सामर्य पूरुष से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुषों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिने अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुष मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, त्रिनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दर्रडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था त्रिनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन? तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूथ है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, येक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरान कथाव में क्या गया है? येक्षिनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इनसान से प्यार कर बैठती है, जो इनसान उसे एक्सेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस येक्षिनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए. अब येक्षिनी को वो आकरी लगा कौन मिलता है, कौन है जो येक्षिनी को मार कर खुवेर के सामरे जो को हरपना चाहता है, ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी. अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी, क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है, पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है. इस सीरीज की इवे स्पी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है, एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है, फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है, नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है, वी इस सीरीज का दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा, अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है, तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं, अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी, ओडिटी पर देखे प्य नाम यक्षिनी है, यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगु तामल मली आलम करनर हिंदी, बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है, यक्षिनी करने देश अंतेजा माने ने किया है, हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश आए हैं जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आये हैं, जिससे रेखने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है, ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है, यक्षिनी एक तिलीगु पाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा, जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो, जिसके बाद यक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है, और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है, इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश म सबी तरह से सवालों के लिए दर्शको को पड़ापर डिस्नी प्लस और स्टार पर जाना होगा, यक्षिनी में लक्षमी मंचू, जौला मुखी का, राहुल विजे क्रिशना का, वेटी का माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है, इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाज, तेज काकुमन, दैनान दर्डी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किडन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है हम आपको बता दे कि एक्षिनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, एक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरानिक यह सूपरनैशनल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवर्ट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है, इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सर्फ सेजिस के 6 एपिसोड्स देखने हैं, उन 6 एपिसोड्स के अगर लिंद के बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो यह समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना देखें, ये शो फैमिली कॉंटिन नहीं है, फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए, तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इनसान से प्यार क इस सीरीज की कहानी में बात बाती पुटेंशिल है, पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं क्या घया है, इस सीरीज की वेसपी सर फर्सर, इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुर विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफिक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़ित का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बज़ित बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे से इदंक से डारेक्टर साहब में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बज़ित बहुती कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यशकीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर Most Awaited Supernatural शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे कराए बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्लेकर आए है जिसरे एकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आई ये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक टिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पुरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठाकर इसे पुरुषों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को ढूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरश मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके पुलागाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है यक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि एक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश तेज काकुमान, दैनान दरेडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था, त्रीनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब सब्सक्राइब के साथ बैट करबल को खिना देखें, तेलेगो फिल्म या यक्षिनी, होट सार के OTT प्लैट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरीज रिलीज की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ह ने हैं, उन छे एपिसोड के अगर लेंट के बात की जाए, तो तीस मिनिट के आसपास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है, इस शो को आप अगर की जाए, तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है, कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा, और उनको मारन होगा और जो आक्री इंसान होगा वो वर्जिन होना चाहिए अब यह कुछ को आक्री लगा कौन मिलता है कौन है जो यह कुमार कर खुवेट के सामबे ज़को अपना चाहता है यह सब जानने के लिए आपको यह सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बना था तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफिक से जी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़िट का बहुती कम रखा गया है और सीरीज का बज़िट बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदंक से डारेक्टर साहब में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बज़िट बहुती कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन में आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देख अफनाक मज़र ओडीटी पर मोस्ट अवेटिट सूपरनाशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकरवरे सभी लंबे समझ अपने नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम कर्नर हिं को से प्ले कर आए है जिससे ने खनी के लिए और शकोरी की खुझी साथ प्यास्मान पर है एसे में आ यह जांते हैं कि यक्षिनी आ क्या कच खास है एक टिलीगो वेब सीरी जिस है जिसम rashनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बजह से अलका पूरी के नियम का लंगण होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसाल का पुड़ी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखन प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजय कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुडे स्रीनिवाश तेज का कुमान दैनान दरेड़ी तेने यहनी हनुवीर सई किरन जैसे कई अक्षनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षनी है कौन तो हम आपको वता दे कि एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतने कुब सू सब्सक्राइब को जिना देखे टेलेगो फिल्म या या खीनी होट सार के ओडिटी प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेफ सीरीज रिलीज की गई है यह सूपरनेश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांड कर डाले है इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैनत करनी की ज़रत नहीं है सर्फ सीरीज के छे एपिसोड्स देखने हैं उन छे एपिसोड्स के अगर लेंट की बात की कह ड़े यह वांबनी नहीं है धिल्मकी कहानी की बात की जाए तो इक्षिनी डार्टी पढ़ा कर एक इंसान उसे एकसब्ट नहीं करता है तब अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीस बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीस की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीस की वेश भी सर्फ अर्सर्फ इस फिल्म के अक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्षन की बात की जायot तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीडीस ऐसे हैं जिनका कोई लौजिक नहीं है नॉनसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है भी ए इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का वजट बहुती कम होता है इसी इसका दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खुब सूर्ती के जाल में सौवास सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओटीटी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनाश्रल शोड रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समच अपनी नसरे गराए बैठे है इस शो का नाम यक् जैसे नागिन, पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेकने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आई ये जानते है कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक तिलीगू वेब सीरीज जिसमें ये एक्षिनी एक सावने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके मुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पूरी वापस निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी उप्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन, जैसे कई आक्षिनी सीरीज देखने के बाद आपके मन में ए याक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, याक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत, जैस आपको लगेगा कि विक्रमवर्ट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है, इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सिर्फ सीरीज के 6 एपिसोड्स देखने हैं, उन 6 एपिसोड्स के अगर लिंद के बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकल भी ना देखें, ये शो फैमिली कॉंटेंट नहीं है, फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए, तो कुबेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इनसान से प्यार कर बैठती है, जो इनसान उसे ए फैलर का कौन मिलता है, कौन है, जो ये एक्षनी को मार कर खुवेर के सामराज्य को हरपना चाहता है, ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी, अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डाइरेक्टर बनाता, तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी, क्य इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है, इस सीरीज की इवेज भी सर्फ और सर्फ, इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं नहीं सके कई बार ऐसा इस लिए भी होता है क्योंकि फिल्म का वज़िद बहुती कम होता है इसी इसका दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खुबसूरत अपनी नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिस्नी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेजम आने ने किया है हाला कि इससे पह जिसमें यक्षिनी 15 सामने पुरी से प्यार कर बैठती है जिसके मज़ें से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी कुबसूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतल करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसक प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा कि किया ये अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दरेडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इन प्रणी के साथ बैट कर बलको धिना देखे तेलेगो फिल्म या यक्षिनी, होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेफ सीरीज रिलीज की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, प तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैट कर बलको धिना देखे, ये शो फैमिल इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे 100 लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा, वो वर जिन होना चाहिए अब ये अक्षिनी को वो आफ्रिलर का कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेट के सामड़ा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवेज भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के आक्टरस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल वीदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है VFX CGI बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बजट बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे से इदंग से डारेक्टर साहब ने दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुती कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर Most Awaited Supernatural शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे कराए बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी, बंगला और मनाठी भाज़ा में डिस्नी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंते जमाने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेकने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आये जानते है कि इकशनी में क्या कुछ खास है इकशनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें इकशनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उस अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद इकशनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एकशनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एकशनी अपनी मिशन में सकसेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अकशनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अकशनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, त्रिनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दर्रडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था त्रिनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किरन जैसे कई अक्टरस नज़राएंगे और यकशनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है किया की रियकशनी है कौन तो हम आपको बता दे कि यकशनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुशन के प्यार में पर जाएगा यकशनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में क्या गया है फैमिली के साथ बैट कर बलकुल दिना देखे टेलेगो फिल्म या या खिनी होट सार के OTT प्लाट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनैश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है ये सूपरनैश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पढ़ने ही इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है इस सीरिस के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैंनत करने की ज़रत नहीं है सर्फ सीरिस के 6 एपिसोर्स देखने हैं उन 6 एपिसोर्स के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकल भी ना देखे ये शो फैमिली कांटिन नहीं है फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकली इंसान होगा वो वर्जिन होना चाहिए अब ये अक्षनी को वो आकली लगा कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षनी को मार कर खुबेर के सामदा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखने होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डाइरेक्टर बनाता तो ये एक बड़ीया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की वेज़ भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती है वी एफिक से जी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़िट का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बज़िट बहुती कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदंक से डारेक्टर साहब ने दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बज़िट बहुती कम होता है OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र OTT पर मोस्ट अवेटिट सूपरनाश्रल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकरवरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामिल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी का नर्देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कॉन से प्लेकर आए है जिसरे एकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आए जानते है कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक टिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसल का पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिलकुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में य या एक्षिनी अपने मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिजनी प्लस और स्टार पर जाना होगा येक्षिनी में लक्षमे मंचू जौला मुखी का राहुल विजे अगावेटी का माया यानि अक्षिनी का करदार निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमन, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला, और ललीता कुमारी प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किडन, जैसे कई आक् के मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आकी रियक्षिनी है कौन, तो हम आपको बता दे की एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुश, उनके प्यार में पर जाएगा, य सब्सक्राइब के साथ बैट करबल को घिना देखे, तेलेगो फिल्म या या खीनी, होट सार के OTT प्लैट्फराम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरिस की गई है, यह सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, प की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है, तो यह समझ ले कि यह फिल्म आपके लिए ही बनाए गई है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बिल्कुल भी ना देखे यह फैमिली कॉंटेंट नहीं है, तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है, कि तुमारे 100 लोगों से प्यार करना होग और जो आक्री इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब येक्षनी को वो आक्री लगा कौन मिलता है कौन है जो येक्षनी को मार कर फुवेट के सामड़ा जै को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सिर्ष देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का वजट बहुती कम होता है सीरीस का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यशकीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर मोस्ट अवेटिट सूपरनाश्रल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकरवरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे कराये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाशा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिस सरे एक ने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्रयास्मान पर है ऐसे में आए जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक टिली गूवेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरी से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पूरुषों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिने अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुष मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदा निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दरडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था त्रीनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन? तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, येक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरान कथाव में क्या गया है, फैमिली के साथ बैट कर बल को धिना देखे, टेलेगो फिल्म या यक्षिनी, होट सार के OTT प्लैट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की जैसे ही होगी, पर नहीं, इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बरे कांट कर डाले है, इस सीरिस के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत ज़ादा मैंद करनी की ज़रत नहीं है, सर्फ सीरिस के छे एपिसोड्स देखने हैं, उन छे एपिसोड कि अगर लिंद के बात की जाए तो 30 मिनिट के आस-पास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बिल्कुल कि सब्सक् Dafy जो कि एक्सेंप्ट नहीं करता है तब कुवेत से इसуюसी एक निकों सजा मलती है कि ये सब जाने के लिए आपको ऐस देखनी होगी अगर इस फुर्म को की अच्छा डाइरेक्टर बना था तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीडीज की वेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेंस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है VFX CGI बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बजट बहुत ही कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे से इदंग से डारेक्टर साथ में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुत ही कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र OTT पर Most Awaited सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समच अपनी नसरे गड़ाये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी, बंगला और मनाठी भाज़ा में डिस्नी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिसरे एकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आई ये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक टिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पुरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिलकुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिने अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके मुलागाती एक्षिने से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिलकुल दिल्चस रहेगा कि ये एक्षिने अपनी मिशन में सक्सेस्फूल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शको को पड़ापट डिस्ने प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचू जवाला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटी का माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, त्रिनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दर्रडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था त्रिनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुशन के प्यार में पर जाएगा, ये एक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में क्या गया है फैमिली के साथ बैट कर बल को घिना देखे तेलेगो फिल्म या या खीनी होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनैश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है ये सूपरनैश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पड़नी ही इस फ्लम ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड कर डाले है इस सीरिस के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत ज्यायदा मैनद करनी की ज़र्रत नहीं है सर्फ सीरिस के 6 एपिसूर्स देखने है उन छे एपिसोड के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है इस शो को आप अपनी फैमली के साथ बैठ कर बलकल भी ना देखें ये शो फैमली कांटेंट नहीं है इस यक्षिनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब ये अक्षिनी को वो आफ़ी लगा कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेर के सामरे जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाये तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़ित का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बज़ित बहुती आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओडिटी पर देखे प्यार औरडर का खाफनाक मज़र ओडिटी पर मुस्ट अ करनर हिंदी बंगला और मनाथी भाज़ा में डिजनी विलस और स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षनी करने देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आये हैं जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आये हैं जिससे रेकने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षनी में क्या कुछ खास है यक्षनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिलकुल भी परवा ना हो जिसके बाद ये अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पूरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षनी में लक्षमी मंचु जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमन, दैनान दर्डी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रण प्रणी था, त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि येक्षनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके द साथ बैट कर, बलको धिना देखे, तेलेगो फिल्म या या खीनी, होट सार के OTT प्लैट्फराम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरीज रिलीज की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांड कर डाले है, इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं हैं, सिर्फ सीरीज के 6 एपिसोर्स देखने हैं, उन 6 एपिसोर्स के अगर लेंड की बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना देखे, य इस शो फैमिली कॉंटेन नहीं है, तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है, कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना हो और जो आकित एंसान होगा वह वर्जिन हो चाहिए अब ये को आक्री लगा कौन मिलता है कौन है जो ये कुमार कर कुबेर के सामड़ा जो को हरपना चाहता है यह सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखने होगी अगर इस फिर्मकोई अच्छा डाइरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीडीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीडीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की वेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के अक्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाये तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेंस टाइब की चीज़े दिखाई जाती है VFX CGI बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बजट बहुत ही कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे से इदंग से डारेक्टर साथ में दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुत ही कम होता है सीरीज का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर Most Awaited Supernatural शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे सबस्ष अपनी नसरे कराए बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिस्नी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेज माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेखने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आई जानते हैं कि इकशनी में क्या कुछ खास है इकशनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें इकशनी एक सामने पुरिष से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उस अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद इकशनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एकशनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है यक्शनी में लक्षमी मंचू, जौला मुखी का, राहुल विजे कृष्णा का, वेटिका माया यानि एक्शनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी, सुरे, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दरेडी, तेनेली, शकुंतला, और ललीता कुमारी प्रनी था त्रीनाथ, नवीन नैनी, हनुवीर, सई किडन, जैसे कई एक्टरिस नज़र आएंगे और येक्शनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्शनी है कौन तो हम आपको बता दे कि येक्शनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुशन के प्यार में पर जाएगा येक्शनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में क्या गया है फैमिली के साथ बैट कर बलकुल धिना देखे टेलेगो फिल्म या या खिनी होट सार के OTT प्लैट्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनैश्रल वेब सीरिस रिलीज की गई है ये सूपरनैश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े-बड़े कांड़ करड़ा लें इस सीर्ज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैंनत करने की ज़रत नहीं है सist सीर्ज के 6 अपिसोड्स देखने हैं उन छे एपिसोड के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है। हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गई है। इस शो को आप अपनी फैमली के साथ बैठ कर बिल्कुल भी ना देखें ये शो फैमली कॉंटेंट नहीं है। तुम के कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है जो की धारती पढ़ाकर एक इंसान से प्यार कर वैठती है। इंसान उसे accept नहीं करता है तब कुवेर से इस यक्षिनी को सजा मिलती है कि तुम्हारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आक्री इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब यक्षिनी को वो आक्री लगा कौन मिलता है कौन है जो यक्षिनी को मारकर खुवेर के सामड़ा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डाइरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तैयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पोटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के आक्टरस है और कुछ भी नहीं है एक्षन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल वेदम नह फिल्म के बहुत से सीन ऐसे हैं जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बजट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बजट बहुत ही क नहीं है तो आप इस फोन को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए ब नाथी भाज़ा में डिजनी फिला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षनी करने देशन तेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आये हैं जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग इसके बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षनी में क्या कुछ खास है यक्षनी एक टिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का उल्लं ना हो जिसके बाद यक्षनी अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पूरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके मुलाकाती एक्षनी से होती है तब वो उसके प पड़ा पर डिजनी प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजे क्रिशना का वेटी का माया यानि अक्षनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सेरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज का कुमन, दैनान द सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आकी रियक्षनी है कौन, तो हम आपको बता दे कि ये अक्षनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पु प्रॉम पर एक साथ इंडिया सूपरनाश्रल वेब सीरीज रिलेस की गई है, ये सूपरनाश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी, पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांड कर डाले है, इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए, तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है, सर्फ सीरीज के 6 एपिसोर्स देखने हैं, उन 6 एपिसोर्स के अगर लिंद की बात की जाए, तो 30 मिनिट के आस-पास की है, देखने को मलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं, तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है, इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बिल्कुल भी ना देखें, ये शो फैमिली कांटिन नहीं है, फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए, तो कुबेर के साम लोगों से प्यार करना होगा, और उनको मारना होगा, और जो आकरी इंसान होगा, वो वरजिन होना चाहिए, अब ये अक्षनी को वो आकरी लगा कौन मिलता है, कौन है, जो ये अक्षनी को मार कर कुवेर के सामरे, जो को हरपना चाहता है, ये सब जानने के लिए आपको य सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बना था तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की वेश भी सर्फ पर सीरीज का बज़ित का बहुती कम ख्याल रखा गया है और सीरीज का बज़ित बहुती कम है और आपके पास और देखने के लिए नहीं है तो अप इस फुल्म को एकबड देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र OTT पर Most Awaited Supernatural शोर रिलीज हो गई है जिसे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे समच अपनी नसरे कराए बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 2024 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करनर देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्लेकर आए है जिसरे एकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आई ये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या कुछ खास है यक्षिनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद यक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुती दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है यक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल वजे कृष्णा का वेटिका माया यानि एक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी सुरेज, स्रीनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दरेडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रनी था त्रीनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन? तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूत है, जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतने कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, येक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरान कथाव में क्या गया है, फैमिली के साथ बैट करबल को जिना देखे टेलेगो फिल्म या या खिनी, होट स्रार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरिस की गई है, ये सूपरनेश्रल फिल्म है, तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म ज देखने हैं, उन छे एपिसोड के अगर लेंट की बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है, देखने को मिलती है, हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है, अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन हैं तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गया है, इस शो को आप अप फैमली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना देखे, ये शो फैमली कॉंटेंट नहीं है, फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है, जो इंसान उसे एकसेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस यक्षनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए, अब यक्षनी को वो आखरी लगा कौन मिलता है, कौन है जो यक्षनी को मार कर कुवेर के सामराज्य को ह पर अपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पे इसे दिखाई जाती है वीएफेट से जी आइ बिल्कुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़िट का बहुती क्याल रखा गया है और सीरीज का वज़िट बहुती कम है फिल्म का तच्छा था तो आप इस पूर्म को एक बड़ देख सकते हैं यक्षनी करने देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ब्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आए है जिसरे एकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आई ये जानते हैं कि यक्षनी में क्या कुछ खास है यक्षनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिलकुल भी परवाना हो जिसके बाद ये एक्षिने अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरुश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके मुलागाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि ये एक्षिने अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शको को पड़ापट डिस्नी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचू जवाला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटी का माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सीरीज में जेमीनी सुरेज, त्रिनिवाश, तेज काकुमान, दैनान दर्रडी, तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था त्रिनाथ, नवीन, नैनी, हनुवीर, सई, किरन, जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि येक्षिनी एक देब दूथ है जो मंदिर की रक्षा करती है, इनके देब तब अगवान को वेर होते है, वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा, येक्षिनी का जिक्र, रमायन और महवारत जैसे पौरान कथाव में क्या गया है? येक्षिनी है, जो की धारती पढ़ा कर एक इनसान से प्यार कर बैठती है, जो इनसान उसे एक्सेप्ट नहीं करता है, तब कुवेर से इस येक्षिनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आकरी इनसान होगा वो वरजिन होना चाहिए. अब ये अक्षिनी को वो आफिलर का कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेट के सामड़ा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवेश भी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक्ट सेजी आई बिलकुल भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरीज का बज़िट का बहुत ही कम रखा गया है और सीरीज का बज़िट बहु देखने के लिए नहीं है तो आप इस फोन को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सहावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडिटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे द बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी फिला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षनी करने देशन तेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर अलग कौन से प्ले कर आए है जिससे रेकने के बाद दर्शको की खुशी साथ प्यास्मान पर है ऐसे में आये जानते है कि यक्षनी में क्या कुछ खास है यक्षनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें यक्षनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़ यक्षनी अपने 99 शिकार का कतल करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पुरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षनी से होती है तब वो उसके प्यार में बजाता ह है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया यक्षनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिसनी प्लस और स्टार पर जाना होगा यक्षनी में ल लीच शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था त्रीनाथ नवीन नैनी हनुवीर सई किरन जैसे कई आक्ट्रिस नजर आएंगे और यक्षनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आकि रियक्षनी है कौन तो हम आपको बता दे कि यक्षनी और आने कथाव में क्या गया है उन छे एपिसोड्स के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गया है इस शो को आप अपनी फैमली के साथ बैठ कर बलकल भी ना देखें ये शो फैमली कांटेंट नहीं है इस यक्षिनी को सजा मिलती है कि तुमारे सो लोगों से प्यार करना होगा और उनको मारना होगा और जो आखरी इंसान होगा वो वरजिन होना चाहिए अब ये अक्षिनी को वो आफ्रिलर का कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेट के सामड़ा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिर्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्यूंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किया गया है इस सीरीज की इवे स्पी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्टरेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उस में बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती है वी एफेक से जी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरिस का बजट का बहुत ही कम ख्याल रखा गया है और सीरिस का बजट बहुत ही कम है फिल्म का कॉंसेप्ट अच्छा था पर उसे सीदंक से डारेक्टर साहब ने दिखा नहीं सके कई बार ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि फिल्म का बजट बहुत ही कम होता है सीरिस का दूसरा सीजन बे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के नहीं है तो आप इस फोन को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सौवा सिकार करने आ गई है यश्कीनी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओडीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए ब नाथी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यश्कीनी करने देशन तेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सूपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पिशाचिनी और ग्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग आपके बाद दर्शको की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि येक्षनी में क्या कुछ खास है येक्षनी एक तिलीगू वेब सीरीज है जिसमें येक्षनी एक सामने पुरिश से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का उल होता है और फिर उसे श्राब मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद येक्षनी अपने 99 शिकार का कतला क परणे में सफल हो जाती है और अपने 100 वे सिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पूरश मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बिल्कुल दिल्चस रहेगा कि किया येक्ष अक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटिका माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी सुरेज स्रीनिवाश तेज का कुमान दैनान दरडी तेने लीच शकुंतला और ललीता कुमारी प्र यक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि एक देब दूथ है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा यक्षिनी का जिक्र रमायन और महवारत जैसे पौरान तो आपको लगेगा कि विक्रमवर्ट की फल्म जैसी ही होगी पर नहीं इस फल्म ने उनकी फल्म से भी बड़े-बड़े कान्ट कर डाले है इस सीरीज के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं है सर्फ देखने हैं उ बनाई गई है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकल गिना देखें ये शो फैमिली कॉंटेंट नहीं है फिल्म की कहानी की बात अगर की जाए तो कुवेर के सामराज्य की एक यक्षनी है जो की धारती पढ़ा कर एक इंसान से प्यार कर बैठती है जो इंसान उ अब वरजिन होना चाहिए अब यए अक्षनी को आठी लगा कौन है जो यक्षनी को मारकर कुवेर के सामरा जे को हरपना चाहता है यह सब जानने के लिए आपको यह सीरीज देखनी होगी अगर इस पर्म को कोई अचा डाइरेक्टर बनाता तो यह एक बड़िया सीरीज ब बात की जाए तो उसमें बिलकुर विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे है जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाए जाती है वी एफेक्ट सीजी आई बिलकुर भी अच्छे नहीं है देखकर ही लगता है कि सीरिस का बजट का बहुती कम ख होता है इस सीरिस का दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी उटीटी पर देखे प् जून 24 को तिलेगु तामिल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी विला सौट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षनी करने देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आए है जैसे नागिन पि एक सामने पुरी से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगन होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पुरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुब सूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जि लेकि जब उसके बुलागाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में ये देखना बलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फुल हो पाती है और अलका पुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिजनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचू ज्वाला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटी का माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सेरीज में जेमीनी सुरे स्रीनिवा पर सही किरन जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उटने वाला है कि आकि रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि ये अक्षिनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतनी अबसूरत होती है कि कोई भी पुरुशन के प्यार में पर जाएगा ये अक्षिनी का जिक्रत अमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में क्या गया है फैमिली के साथ बैट कर बल को घिना देखे तेलेगो फिल्म या या खीनी होट सार के OTT प्लैट्राम पर एक साथ इंडिया सूपरनेश्रल वेब सीरिस रिलीस की गई है ये सूपरनेश्रल फिल्म है तो आपको लगेगा कि विक्रमवट की फिल्म जैसे ही होगी पर नहीं इस फिल्म ने उनकी फिल्म से भी बड़े बड़े कांड कर डाले है इस सीरिस के सीजन को देखने के लिए अगर कहा जाए तो आपको बहुत जादा मैनत करने की ज़रत नहीं हैं सर्फ सीरिस के छे एपिसोर्स देखने हैं उन छे एपिसोर्स के अगर लेंड की बात की नहीं है की जाए सब्सक्राइब के सामराज्य की एक शनी का कर एक से गार कर बैठिटी है दो सजा मलती है कि तुम्हारे साँ लोगों से प्यार करना होगा च innстंब वो वर्जिन होना चाहिए अब ये अक्षिनी को आफिलर का कौन मिलता है कौन है जो ये अक्षिनी को मार कर खुवेट के सामड़ा जो को हरपना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फर्म को कोई अचा डाइरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज भरकर तयार होगी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पोतेनशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं क्या गया है इस सीरीज की वेज़ी सर पर सर्फ इस फल्म के एक्टरिस है और कुछ भी नहीं है एक्षिन की बात की जा answer को उस में सब्सक्राइब करने अगई है अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते हैं अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी ओड़ीटी पर देखे प्यार और डर का खाफनाक मज़र ओड़ीटी पर मुस्ट अवेटिट सूपरनेशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकर वरे सभी लंबे सबस अपने नसरे गराये बैठे है इस शो का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम करनर हिंदी बंगला और मनाठी भाज़ा में डिजनी फिला सॉट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी करने देश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले टीवी पर कई ऐसे सुपरनाश्रल शोज आये हैं जैसे नागिन पिशाचिनी और ड्रमर आक्षिस लेकिन इस बर मेकर्स अलग कौन से प्ले कर आये हैं जिससे रेकने के बाद दर्शकों की खुशी साथ प्यासमान पर है ऐसे में आये जानते हैं कि यक्षिनी में क्या प्सूरती का फाइदा उठाकर सौ ऐसे पुरुशों का कतला करना होगा जिसे अपनी जान की बिल्कुल भी परवाना हो जिसके बाद यक्षिनी अपने 99 शिकार का कतला करने में सफल हो जाती है और अपने 100 शिकार को डूरने में जुच जाती है इस दोरान उसे एक ऐसा पाती है और अलकापुरी वापस लोटती है यार नहीं सभी तरह से सवालों के लिए दर्शकों को पड़ापट डिजनी प्लस और स्टार पर जाना होगा ये अक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटी का माया यानि अक्षिनी का क और ये अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक सवाल उटने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बता दे कि ये अक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतने कुबसूरत होती है कि कोई भी प एक्षिनी का जिक्रत अमायन और महवारत जैसे वोरानी कथाव में किया गया है जिसके 6 एपिसोड्स देखने हैं उन 6 एपिसोड्स के अगर लेंट के बात की जाए तो 30 मिनिट के आसपास की है देखने को मिलती है हिंदे रविंग भी ठीक ठाक है अगर आप एक ठरकी फिल्मों के फैन है तो ये समझ ले कि ये फिल्म आपके लिए ही बनाई गयी है इस शो को आप अपनी फैमिली के साथ बैठ कर बलकुल भी ना देखें ये शो फैमिली कांटिन नहीं है तुम्क्य गानी की बात अगर की जाए तो कुभैर के सामराज्य की ये कि यक्शनी है जो की धारती पढा कर एक इंसन से प्यार कर रहती है जो इंसान उसे accept नहीं करता है तब कुभैर से इस यक्शनी को सजा मलती है कि तुम्हारे Hause comme ये करना होगा और उनको मार ना चाहता है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखनी होगी अगर इस फिल्म को कोई अच्छा डायरेक्टर बनाता तो ये एक बड़िया सीरीज बन कर तेयार हो दी क्योंकि इस सीरीज की कहानी में बहुत ही पुटेंशिल है पर इसको सही से हमारे सामने पेश नहीं किय जा गया है इस सीरीज की वेस्पी सर्फ और सर्फ इस फिल्म के एक्ट्रेस है और कुछ भी नहीं है एक्शन की बात की जाए तो उसमें बिलकुल विदम नहीं है फिल्म के बहुत से सीन ऐसे हैं जिनका कोई लॉजिक नहीं है नॉंसेस टाइप की चीज़े दिखाई जाती इस सीरीज का दूसरा सीजन वे आता हुआ नजल आएगा अगर आपके पास एक भी फिल्म देखने के लिए नहीं है तो आप इस फिल्म को एक बड़ देख सकते है अपनी खूपसूरती के जाल में सुखावा सिकार करने आ गई है यश्कीनी OTT पर देखे प्यार और डर का खाफनाख मज़र OTT पर Most Awaited सूपरनाशनल शोर रिलीज हो गई है जिससे देखने के लिए बच्चे से लेकरवरे सभी लंबे समझ अपनी नसरे गराए बैठे है इस शोर का नाम यक्षिनी है यक्षिनी 14 जून 24 को तिलेगो तामल मली आलम क पर नर हिंदी, बंगला और मनाथी भाज़ा में डिजनी विला सॉर्ट स्टार पर स्ट्रीम हो गई है यक्षिनी का निरदेश अंतेजा माने ने किया है हाला कि इससे पहले भी टीवी पर कई ऐसे सुपरनाशनल शोर आए है जैसे नागिन, पिशाचिनी और ग्रमर आक्ष सीरीज है जिसमें यक्षिनी एक सामने पुरिष से प्यार कर बैठती है जिसके बज़े से अलका पूरी के नियमों का लंगण होता है और फिर उसे श्राप मलता है कि अगर उसे अलका पूरी में वापस आना है तो उसे अपनी खुबसूरती का फाइदा उठा कर सौ ऐसे प पूरिष मलता है जो शादी से बहुत दूर भागता है लेकिन जब उसके बुलाकाती एक्षिनी से होती है तब वो उसके प्यार में बढ़ जाता है वैसे में यह देखना बिलकुल दिल्चस रहेगा कि किया एक्षिनी अपनी मिशन में सक्सेस्फूल हो पाती है और अलका की तरह से सवालों के लिए दर्शको को पड़ापट डिजनी प्लस और स्टार पर जाना होगा यह अक्षिनी में लक्षमी मंचू जौला मुखी का राहुल विजे कृष्णा का वेटी का माया यानि अक्षिनी का किरदार निभा रही है इनके अलावा सिरीज में जेमीनी प्रिनिवाज तेज काकुमन दैनान दर्डी तेनेली शकुंतला और ललीता कुमारी प्रणी था त्रीनाथ नवीन नैनी हनुवीर सई किडन जैसे कई अक्षिनी सीरीज देखने के बाद अपके मन में एक ही सवाल उठने वाला है कि आके रियक्षिनी है कौन तो हम आपको बतादे की एक्षिनी एक देब दूत है जो मंदिर की रक्षा करती है इनके देब तब अगवान को वेर होते है वो इतनी कुपसूरत होती है कि कोई भी पुरुष उनके प्यार में पर जाएगा येक्षिनी का जिक्र रमायन और महवारत जैसे पौराने कथाव में किया गय झाल झाल झाल